है यो दिस आर्टेक्स और कम बेक स्वागत गाइस सबीका और एक वीडियो के साथ तो गाइस आज आम बात करने बाला हूँ वेलोण एक एरर के बढ़ादे में गाइस जब भी आप लोग अगर वेलोण गेम को ओन करते हो न तब भी गेम अप से रिष्टट मंगता है एक बार पीसी रिष्टट करो उसके बाद तुम गेम में गुश सकते हो इसके पहले नहीं गुश सकते अगर ऐसा कुछ error आता है आप लोगों के PC में हार बारी मतलब restart कर उसके बाद चल जाता हैगे ऐसा कुछ error आता है तो उसका solution कैसे हो सकता है तो उसका बार मैं आज बत करने वाला हूँ मैं तो चले शुरू करते हैं तो guys well want अगर आप लोगों से restart हार बार मंगता है तो उसका दो करन हो सकता है तो पहला जो करन है वो है कि यहाँ पर जो error हो ना इसको error को खुलू खुलने के बाद वेंगाड एक option आता है ओ देखो आप लोगों को PC में हार बार जब आप PC on करता हूँ वो चीज यहाँ पर show होता है कि नहीं अगर अगर यह show नहीं होता है तो आप लोगों को tax manager पे जाना है tax manager पे जाकर यहाँ पर setup पे जाना है setup पे जाकर वेंगा try notification इसको करना है आप लोगों को अगर disable इसको enable कर दो यह enable हो जाएगा तो enable होने के बाद आप लोग आप जब भी PC on करते हो तब भी automatically वो यहाँ पर show हो जाएगा मतलब on हो जाएगा तो यह तो है एक चीज और एक चीज है कि आप लोग पे service पे जाओ यह तो एक method हो गया कि आप लोग जब भी यह आगर नहीं होगा ना यह आगर आप लोग इक्ष्ट वेंगर्ट कर दोगे तो आप लोग का game restart मंगेगा क्योंकि यह game on होने के play यह on होना ज़रूरी है तो दूरसा चीज है कि आप लोग service पे जाओ उसके बाद जाओ एक option आता है और रोको कहाँ पर यह वाला option चलो मिल गया BG से एक option है न आप लोगों दिख जाएगा service कोलने के बाद BGC इसको आप लोगों को properties में जाकर वो manual होगा by default उसको आप लोग आटोमेटिक करना है आटोमेटिक करके apply ok करना है बस इतने ही है इतने ही है बस आपका game आपका PC एक बाद रिष्टर्ड मारा उसके बाद आपका game hardware ही मतलब जो रिष्टर्ड मांगता है न वो चीज नहीं होगा तो इतने ये वीडियो आप लोगों अगर कोई भी दिखकत हो इसके बारे में तो बाता देना कोमेंट में Thank you guys, मिलते हैं और एक वीडियो के साथ अगर आप लोग नहीं हो तो like and subscribe कर देना मिलता हो और एक वीडियो के साथ Good bye